Hello everyone of class 10th. Since 8.2 exercise हमारी कंप्लीट हो चुकी है और 8.3 जो एक्सरसाइज है आपकी वो डिलीट कर दी गई है इस साल के सिलेबस से। साइन 90 माइनस थीटा वाले जो फॉर्मूले का इस्तेमाल होने वाली जो एक्सरसाइज है वो ख़त्म कर दी गई है। तो हम 8.4 एक्सरसाइज में चल रहे हैं। Express sine A, sec A and tan A in terms of cot A. तो साइन ए क्या होता है? वन अपॉन कॉसेक ए। अब cosec square A is equal to होता है one plus cot square A, ठीक है। तो कॉसेक ए इक्वल टू क्या होगा? One plus cot square A का अंडर रूट हो जाएगा। तो इसके बदले हमने लिख दिया one plus cot square A. Sine A is equal to हो गया one upon one plus under one upon under root one plus cot square A. यानी कि साइन ए को हमने एक्सप्रेस कर दिया किसके रूप में? कॉट के रूप में। यहाँ पर न्यूमरल हो सकते हैं वन टू थ्री फोर वो हो सकते हैं, बट ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो केवल क्या होना चाहिए? कॉट में। कॉट में बदलोगे रहा ना ये सबको। अब sec, sec square is equal to होता है one plus tan square A, ये फॉर्मूला होता है। वन टेन स्क्वायर ए को हम लिख देंगे one upon cot square A. तो कॉट स्क्वायर ए इसका एलसीएम ले लिया, ये cot square A plus one आ गया आपका ऊपर। Sec square A equal to था इतना। अब सेक ए निकालोगे तो इसका square root, square root of cot square A plus one upon cot square A. Denominator में कॉट स्क्वायर ए का स्क्वायर रूट कॉट ए आ जाएगा, न्यूमरेटर वैसा ही रहेगा, तो cot square A plus one का रूट अपॉन कॉट ए, ये हो गया सेक ए की वैल्यू। पूरा हमने कॉट में कन्वर्ट कर दिया इसको, देखिए। और टेन ए इक्वल टू क्या होता है? टेन ए होता है one upon cot A, cot का रेसिप्रोकल होता है ना टेन, तो टेन ए इक्वल टू होता है, हो जाएगा वन अपॉन कॉट ए। इस तरीके से आप इसको क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो को दूसरे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में चेंज किया जा सकता है। उसके लिए वेरियस आइडेंटिटीज हमने आपको लिखाई हैं। जो फर्स्ट बेसिक आइडेंटिटी है sine square A plus cos square A is equal to one, इसको याद रखिए। इसके बेसिस पर अगर आप साइन स्क्वायर थीटा, अ, या ए का भाग दे देते हैं इसमें, तो आपका साइन स्क्वायर ए का प्रत्येक टर्म में भाग दे देते हैं तो आपका ये अलग फॉर्मूले बन जाएंगे। प्रत्येक टर्म में कॉस स्क्वायर ए का भाग देते हैं तो अलग, अ, आइडेंटिटीज बन जाएंगी। उस तरीके से आप डिफरेंट आइडेंटिटीज को बना भी सकते हैं। अगर आप रटें नहीं, रटने की आवश्यकता नहीं है, समझ के बनाएं।